तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है class twelve के बच्चों के लिए, क्योंकि आपको पता ही होगा बच्चों, कल आपका geography सब्जेक्ट का, जिसको इंग्लिश में आप geography बोलते हैं, इस सब्जेक्ट का पेपर है। जी हाँ बच्चों, term 2 का पेपर है, आपको पता ही होगा, ठीक है। कल डेट है आपका अट्ठारह मई दो हज़ार बाईस, ठीक है। तो आपका पेपर है, तो इसके लिए हम लोग जो है सो कि आप कह लीजिए sample paper कह सकते हैं, प्रैक्टिस पेपर कह सकते हैं, इम्पॉर्टेंट पेपर कह सकते हैं, ठीक है, इम्पॉर्टेंट पेपर कह सकते हैं। इसकी हम लोग सीरीज चला रहे हैं, तो इस सीरीज में हम लोग आपको प्रैक्टिस पेपर प्रोवाइड करवाते हैं पूरा सॉल्व करके, और दिखाते हैं कि इस टाइप से आपका बोर्ड का पेपर आ सकता है। और मुझे नहीं लगता कि इनसे बाहर आपका कोई क्वेश्चन आना चाहिए जो आज की इस वीडियो में आपको करवाऊंगा, ठीक है। तो बेसिकली आज का ये वीडियो होने किसके वाला है, आ, किसके ऊपर होने वाला है, तो ये समझ लीजिए बच्चों, class twelve का जो geography सब्जेक्ट है उसका एक sample paper होने वाला है। sample paper नंबर आपका बारह होने वाला है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता उनको बताना चाहूंगा, इससे पहले मैंने आपको ग्यारह sample paper करवा दिया है, आपका प्रैक्टिस पेपर करवा दिया है, उनकी वीडियो आपको चैनल पर देखने को मिल जाएगी। अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स जैसे आप खोलेंगे तो नीचे आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ आप चैनल के जो वीडियो वाला सेक्शन होता है, वीडियोस वाला जो सेक्शन होता है, उसमें भी जाकर के देख सकते हैं। हमने इसकी प्लेलिस्ट भी बना रखी है। जी हाँ बच्चों, प्लेलिस्ट जो होता है ना वो भी बना रखा है, तो आप प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में भी जाकर के देख सकते हैं। बेसिकली जो आपका अट्ठारह मई यानी कि कह सकते हैं जो कल का पेपर होने वाला है, कल का पेपर होने वाला है, उसके लिए बहुत ज़्यादा आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है ये वीडियो देखना। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, जिससे कि जो आपका कल का पेपर होने वाला है उसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी और कई सारे क्वेश्चन जो है उसके डिट्टो रिपीट होने के चांसेस ज़्यादा है, सेम टू सेम आएंगे क्वेश्चन मान के चलिए, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। तो एक बार फिर से ध्यान से देख लीजिए, geography है, इसका कोड याद रखिएगा जीरो टू नाइन, जीरो उनतीस आपका कोड रहता है। hindi में आप इसको भूगोल बोलते हैं और भूगोल सैद्धांतिक के नाम से आपका पेपर आएगा, ठीक है। जो आपका पेपर होगा ये दो घंटे का होगा और अधिकतम अंक यानी कि जो पेपर आएगा ये पैंतीस नंबर का आपका पेपर आएगा geography का। बोर्ड का पेपर आपका इसी तरह से आएगा, कुछ यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका सीरीज लिखा हुआ रहेगा। ये मैं जो करवा रहा हूँ पेपर, ये सेट फोर है बच्चों हमारा। जो आपका बोर्ड का पेपर आता है वो या तो सेट वन आएगा, टू या थ्री या फिर फोर, ये चार सेट आते हैं बेसिकली। इन चारों में से कोई सा भी सेट का पेपर आपको मिल सकता है। सेट फोर यहाँ पर मैं आपको करवा रहा हूँ और वन टू थ्री सेट तो मैंने आपको दो बारी करवा दिए हैं, तीसरी बारी रिपीट कर रहे हैं। तो ये सारे सेट भी मैंने आपको करवा रखे हैं। ये सेट फोर का हमारा वीडियो होने वाला है, ठीक है। उसके नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए बच्चों, ये कुछ इस तरह से रोल नंबर के लिए सेक्शन दिया रहेगा और कुछ बेसिक बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं। नीचे चले तो यहाँ पर बताया गया है कि इस पेपर के अंदर नौ मुद्रित पृष्ठ यानी कि प्रिंटेड जो पेजेस है हमारे वो नौ देखने को मिलेंगे आपको। एक आपका मैप वाला क्वेश्चन यानी एक मानचित्र वाला क्वेश्चन रहेगा आपका, ठीक है, एक मानचित्र भी देखने को मिलेगा। साथ ही साथ नीचे चले तो बोला है कि कृपया जांच लीजिए कि इस पेपर के अंदर आपको दस क्वेश्चन यानी दस प्रश्न देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। जो geography का आपका पेपर आ रहा है उसके अंदर दस ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और वही एक बेसिक सी बात कि पंद्रह मिनट का टाइम आपको अलाउ किया जाता है पेपर को पढ़ने के लिए, ठीक है। नीचे चलें तो यहाँ पर hindi में सामान्य निर्देश दिया हुआ है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। ये रहा hindi में सामान्य निर्देश आपका बच्चों, ठीक है। मैं आपको इंग्लिश में अच्छे से समझा देता हूँ शॉर्ट में बिल्कुल। तो इंग्लिश में इसको जनरल इंस्ट्रक्शंस बोलते हैं, बिल्कुल सिंपल सा जनरल इंस्ट्रक्शन है आपका। ये जो पेपर है ये डिवाइड होगा, विभाजित होगा, बटा हुआ होगा पांच सेक्शन, पांच खंडों के अंदर, section A B C D और ई के अंदर, ठीक है। सेक्शन ए जो होगा इसमें दो दो नंबर के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर वन से लेके जो थ्री तक है ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ये सेक्शन ए के अंदर आएगा आपका। और इसमें अथवा वाला क्वेश्चन अगर लगा दे, चॉइस वाला क्वेश्चन लगा दे, तो टोटल चार क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, उनमें से तीन क्वेश्चन का उत्तर आपको देना है सेक्शन ए के अंदर। सेक्शन बी में जो क्वेश्चन आएगा ये सोर्स बेस्ड क्वेश्चन होगा, स्रोत आधारित प्रश्न होगा, उसमें आपका एक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, चौथा क्वेश्चन। सेक्शन सी की ये चौथा क्वेश्चन होगा ये तीन नंबर का होगा, ध्यान रखिएगा। सेक्शन सी जो होगा इसके अंदर तीन तीन नंबर वाले क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, दो क्वेश्चन आपको करने होंगे यहाँ पर, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद आगे चले बच्चों तो सेक्शन डी जो है हमारा, इसके अंदर आपसे लॉन्ग आंसर टाइप जो क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, वो क्वेश्चन पांच पांच नंबर वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और सेवन से लेके नाइन तक जो क्वेश्चन है ये हमारे सेक्शन डी के अंदर आएगा। सेक्शन ई की अगर हम बात करें लास्ट वाला सेक्शन, तो इसमें एक क्वेश्चन होगा आपका मैप वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो इस तरह से आपका जनरल इंस्ट्रक्शंस बनता है पेपर का। I hope कितना समझ में आ गया होगा आपको। और अच्छे से देखना है तो paper number one two three four ये जो मैंने करवाया है और उसमें अच्छे से समझा रखा है जनरल इंस्ट्रक्शन, ठीक है। टाइम कम है इसलिए हम लोग शॉर्ट में कवर करेंगे। उसके बाद देखिए हम लोग आ गए हैं सेक्शन ए के अंदर, जिसको आप hindi में खंड ए भी बोलते हैं। इसमें आपसे very short answer type question पूछेगा, ठीक है। दो दो नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, इसमें कोई तीन क्वेश्चन आपको करना है, ठीक है। टोटल छह नंबर का आपका ये सेक्शन होता है। तो देखिए सेक्शन ए का पहला क्वेश्चन है कि अंतःस्थलीय जल मार्गों का अपना एक विशिष्ट महत्व है। जो अंतःस्थलीय जल मार्ग होते हैं ना, कहने का मतलब ये है कि जो हम लोग आ, पानी से जो ट्रैवल करते हैं, पानी के अंदर से, जैसे नदियों से ट्रैवल करते हैं, समुद्रों को छोड़ दिया जाए, ठीक है, तो इसका अपना ही एक विशेष महत्व है। यह परिवहन का सबसे सस्ता साधन होने के साथ साथ केरल में भारी संख्या में पर्यटकों को आकर्षित करता है। ये आपको स्पष्ट करना है। तो देखिए जो आपका ये क्वेश्चन पूछ रहा है ना, इसके अंदर आपको इंपॉर्टेंस भी बतानी है अंतःस्थलीय जलमार्ग की, और साथ साथ केरल से संबंधित क्वेश्चन पूछा है कि केरल के अंदर ना जो टूरिस्ट होते हैं ना वो बहुत ज्यादा अट्रैक्ट भी होते हैं इसके ऊपर, ठीक है, कि जो वहां पर जो अंतःस्थलीय जलमार्ग है, नदियों के अंदर जो नाव वाव चलता है ना, उसे बहुत ज्यादा जो है सो कि इंटरेस्टेड है टूरिस्ट, ठीक है। तो इसको स्पष्ट करना है आपको केरल के संदर्भ में। तो देखिए केरल की प्रसिद्ध नेहरू ट्रॉफी नौका दौड़, ठीक है, यानी कि क्लोमकॉली पश्च जल अर्थात अंतःस्थलीय जलमार्गों में ही आयोजित की जाती है, ठीक है। तो इस तरह से आपको केरल के संबंध में यहाँ पर उत्तर देना है। देखिए बच्चों, दो नंबर का क्वेश्चन ज्यादा आपको कोशिश करना है कि अच्छे से जितना भी दो दो नंबर का क्वेश्चन है उसको समझ के जाइए, ठीक है, क्योंकि दो नंबर का क्वेश्चन ऐसा होता है ना जो थोड़ा ट्रिकी आता है, जैसे ये वाला क्वेश्चन है इसका आंसर बिल्कुल ही अलग लग रहा होगा आपको, ठीक है। तो उसी तरह से तो दो नंबर का क्वेश्चन जितना भी करवा रहा हूँ उसको अच्छे से करके जाइए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा दूसरा क्वेश्चन कि निर्माण एवं रखरखाव के उद्देश्य से सड़कों को कितने वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। तो देखिए जो सड़क होता है उसको कितने वर्गों में बांट सकते हैं हम लोग। पहला आता है राष्ट्र महामार्ग, ठीक है, या राष्ट्रीय महामार्ग जिसको आप कह सकते हैं, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं एन एच, ठीक है, नेशनल हाईवे। दूसरा आता है हमारा राष्ट्रीय सॉरी राज्य महामार्ग, जिसको हम लोग एस एच बोलते हैं, ठीक है, एस एच मतलब जो हमारा स्टेट का हाईवे होता है, ठीक है। उसके बाद आता है अगला प्रमुख जिला सड़क, जिसको हम लोग डी आर बोलते हैं, ठीक है, ये हमारी जिला की सड़कें होती हैं, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट वाइज सड़कें अलग अलग होती हैं। फिर आता है हमारा ग्रामीण सड़क, जिसको हम लोग आर रोड बोलते हैं, ठीक है, रूरल रोड जिसको इसको कह सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग निर्माण एवं रखरखाव के उद्देश्य से सड़कों को चार मुख्य कैटेगरी में बांट सकते हैं। तो ये चारों का नाम आप लोग यहाँ देख लीजिए, याद कर लीजिए, दो नंबर में आपसे पूछ सकता है, ठीक है। उसके बाद आगे चले तो इसी में एक अथवा देखने को मिल जाएगा कि अगर आपको ये ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो आप नीचे वाला क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं कि विकास के लिए लक्ष्य क्षेत्र की ओर इंगित कुछ प्रमुख कार्यक्रमों के उदाहरण लिखने हैं आपको। तो उत्तर इस तरह से लिख सकते हैं, कमान क्षेत्र विकास योजना, ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है, सूखा प्रभावित क्षेत्र विकास योजना, योजनाओं के नाम बताने हैं आपको, ठीक है, पहाड़ी क्षेत्र विकास योजना, ये सारी चीजें हैं, रेगिस्तानी क्षेत्र विकास योजना। तो इस तरह से विकास के लक्ष्य क्षेत्र को इंगित करते हुए कुछ प्रमुख कार्यक्रमों के उदाहरण हमने दे दिए इस तरह से, ठीक है, ये याद कर लीजिए। अब आते हैं अगला क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो नंबर में पूछ सकता है। अगला है सतत पोषणीय विकास को परिभाषित करना है आपको। तो उत्तर इस तरह से लिखना है कि एक ऐसा विकास होता है ना सतत पोषणीय विकास, जो भविष्य में आने वाली पीढ़ी की आवश्यकता पूर्ति को प्रभावित किए बिना वर्तमान पीढ़ी द्वारा आवश्यकता की पूर्ति हेतु किया जाता है, सतत पोषणीय विकास कहलाता है, ठीक है ना। उदाहरण के लिए मान लीजिए ये हमारा अभी चल रहा है दो हज़ार बाईस, हम लोग कितना साल जिएंगे, मान लीजिए दो हज़ार अस्सी नब्बे तक, नब्बे दो हज़ार नब्बे तक जी लेंगे, ठीक है। एक आदमी का जीवन ही कितना होता है, सौ साल तो बहुत ज्यादा हो गया आज के टाइम पे, सौ साल कोई नहीं जीता है आज के टाइम पे। सत्तर, यहाँ नहीं, ठीक है, यहाँ लिखता हूँ सत्तर साल या फिर अस्सी साल या मैक्स टू मैक्स कितना जाएगा, नब्बे साल ले लो, इतने में आदमी स्वर्ग सिधार जाता है, ठीक है। तो ये है, तो दो हज़ार बाईस में हम लोग जी रहे हैं, दो हज़ार नब्बे तक जिएंगे, ठीक है। तो यार ऐसा थोड़ी ना है कि दो हज़ार नब्बे के बाद हमारी आगामी पीढ़ी नहीं आएगी, हमारे बच्चे होंगे, उसके बच्चे होंगे, उसके बच्चे होंगे, कि जैसे कि पहले से हमारे पूर्वज रहे हैं, उनसे फिर पूर्वज से हम लोग हुए, हमसे और आगे बढ़ेगी दुनिया, ठीक है। तो सतत पोषणीय विकास का क्या कहना है कि भाई तुम दो हज़ार बाईस में हो, अभी संसाधनों का इस्तेमाल कर रहे हो, पेट्रोल डीजल जो है हमारा पेट्रोल हो गया आपका, डीजल हो गया, इन सब का इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है। तो भाई इस्तेमाल करो नो डाउट, लेकिन ऐसा इस्तेमाल करो ना कि जो दो हज़ार नब्बे के बाद जो तुम्हारी जो आगे की पीढ़ी आएगी ना, उनको भी वही चीजें मिले। अब मान लो आज के टाइम पे हमारे पास पानी बहुत अवेलेबल है, पीने का पानी अवेलेबल है, ठीक है, तो उसको ऐसा इस्तेमाल करना है ना कि दो हज़ार बाईस से लेकर के दो हज़ार नब्बे तक हम लोग इस्तेमाल कर लिए। ऐसा नहीं है कि दो हज़ार नब्बे आते आते उसको खत्म कर देना है पूरी तरह से, ठीक है, उसके बाद भी वो चलते रहना चाहिए, चलते रहना चाहिए, ताकि आगे की जो पीढ़ी है ना, आगामी पीढ़ी, उसको भी इसका आवश्यकता की पूर्ति हो सके। भाई आगे की पीढ़ी भी तो पानी पिएगी, पेट्रोल पी के थोड़ी ना रह जाएगी वो, या फिर पानी पिएगी यार, जाहिर सी बात है समुद्र का पानी पी के तो रहेगी नहीं, मीठा पानी चाहिए उनको, पीने लायक पानी, ठीक है। तो ये चीज है। तो मतलब सतत पोषणीय विकास को परिभाषित करने की बात कही तो ऐसा विकास होना चाहिए जो भविष्य में आने वाली पीढ़ियों की आवश्यकता को पूर्ति को प्रभावित किए बिना वर्तमान पीढ़ी की जो आवश्यकताएं हैं उनको पूरा कर सके। I hope कि आपको समझ में आया होगा। ये हमारा सतत पोषणीय विकास कहलाता है। उदाहरण के लिए आप कह सकते हैं, उदाहरण स्वरूप भौम जल का उपयोग। भौम जल मतलब भूमि के अंदर जितनी भी जल है, जितना भी पानी है, उसका उपयोग करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जल अधिक जल स्तर अधिक नीचे ना जाए जाने पाए और वर्षा जल या धरातलीय जल रिस कर अंदर चला जाए, ठीक है। तो वही चीज है कि हम लोग पानी जो भी इस्तेमाल करते हैं, धरती के अंदर वाला पानी जो भौम जल जिसको आप कह सकते हैं, तो इतना ज्यादा इस्तेमाल ना कर ले कि आगे की पीढ़ी को वो मिले ना, ठीक है। तो ये चीज आप कह सकते हैं, इसी को सतत पोषणीय विकास कहते हैं। I hope कि आपको समझ में आया होगा। आगे अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन बी में, जिसको खंड बी भी आप कह सकते हैं। इसके अंदर सोर्स बेस्ड क्वेश्चन, स्रोत आधारित क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जो पेपर नंबर वन से लेके आपका टेन पेपर तक करवाया है। इसके अंदर काफी आपको मैंने स्रोत आधारित जो प्रश्न होते हैं ना, स्रोत आधारित प्रश्न, ये काफी करवा दिए हैं। और जो आएगा स्रोत आधारित प्रश्न मोस्ट प्रोबेबली मेरे को लग रहा है इनमें से आ जाएगा या तो कुछ यूनिक देगा आपको, ठीक है। इसलिए जो आप पेपर करवा रहा हूँ इसमें स्रोत आधारित प्रश्न वही वाले दिया हूँ मैं आपको। ये वाला देखिए, स्वच्छ भारत अभियान पे, ये पिछली वीडियो में भी आपने देखा होगा। तो इसको लाइक अनसिंग पैसेज टाइप जो इंग्लिश में आया था ना आपका, कि यूनिक आता है, उस तरह से समझ सकते हैं। तो कोई फायदा नहीं है करवा करके, ठीक है। लेकिन फिर भी मैंने यही क्वेश्चन आपको डेमो के लिए दे दिया है कि देखिए किस तरह से आएगा आपका। ये चौथा क्वेश्चन आएगा तीन नंबर का, ठीक है। एक स्रोत दे देगा यहाँ पर, जैसे स्वच्छ भारत मिशन है, ये स्रोत दे दिया। इस स्रोत के आधार पर तीन क्वेश्चन आपसे पूछेगा, तीनों का एक एक नंबर मिलेगा आपको अगर सही लिखेंगे तो, ठीक है। तो आपको एक नंबर के लायक तीनों का आंसर लिख देना है। तो आपका ये जो चौथा क्वेश्चन है स्रोत आधारित, ये कंप्लीट हो जाएगा। आगे अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन सी के अंदर, जिसको hindi में आप खंड सी भी बोलते हैं, जिसके अंदर आपसे शॉर्ट आंसर बेस्ड क्वेश्चन यानी लघु उत्तर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। इसके अंदर दो क्वेश्चन करने हैं आपको तीन तीन नंबर वाले, ठीक है। टोटल आपको छह मार्क्स का आ, मिल जाएगा अगर आपने सही किया तो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव है कि स्वच्छंद उद्योग की किन्हीं तीन विशेषताओं की व्याख्या आपको करनी है। स्वच्छंद उद्योग जो होता है उसका, तो देखिए इसकी जो विशेषताएं हैं वो कुछ इस प्रकार से। स्वच्छंद उद्योग की विशेषताएं, स्वच्छंद उद्योग व्यापक विविधता वाले स्थानों में स्थित होते हैं। जो स्वच्छंद उद्योग होते हैं ना बच्चों, ये व्यापक विविधता वाले, जहां पर अलग अलग प्रकार की चीजें पाई जाती हैं, विविधताएं पाई जाती हैं, वहां पर ये स्थित होते हैं। ये किसी विशिष्ट प्रकार के कच्चे माल पर निर्भर नहीं रहते। ये ऐसा नहीं है कि कोई कच्चा माल हो स्पेसिफिकली, जैसे लोह अयस्क कच्चा माल है तो उसी के ऊपर डिपेंडेंट है, ऐसा नहीं होता है बच्चों, ठीक है। उसके बाद अगला है कि ये उद्योग संगठन पुर्जों पर निर्भर होते हैं, ठीक है। ये जो उद्योग होते हैं ये संगठन पुर्जों पर निर्भर होते हैं, ध्यान रखिएगा। इनमें कम मात्रा में उत्पादन होता है। ये जो स्वच्छंद उद्योग होते हैं इसके अंदर जो उत्पाद होता है ये कम मात्रा में होता है, ठीक है। उसके बाद आगे है कि इन उद्योगों में श्रमिकों की भी कम आवश्यकता होती है। जब जाहिर सी बात है कोई चीज बनेगा ही कम मात्रा में तो श्रमिक भी कम लगेंगे। उसके बाद अगला है कि सामान्यतः ये उद्योग प्रदूषण नहीं फैलाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। देखिए मैंने आपको टोटल बताए हैं छह पॉइंट, ठीक है, छह पॉइंट, और इतना ही लिखना है, जियो में ज्यादा लिखना नहीं होता है। पांच नंबर का सॉरी पांच नंबर का कह रहा हूँ, तीन नंबर का अगर ये क्वेश्चन है ना तो इन छह में से तीन पॉइंट ऐसे याद रख लीजिएगा जो बिल्कुल आसान लगते हैं आपको, और डिट्टो वही लिख करके आ जाइएगा जब ये वाला क्वेश्चन आए ना आपका, स्वच्छंद उद्योग की विशेषताएं बताइए, तो यही तीन पॉइंट जो आपको याद हो वो लिख लीजिएगा। जैसे कि तीन पॉइंट कौन कौन से याद कर सकते हैं आप, पहला वाला पॉइंट याद कर लीजिए, इजी लगेगा आपको, ठीक है। ये जो है किसी विशिष्ट कच्चे माल पर निर्भर नहीं रहते, हालांकि मेरे लिए तो सारे ही आसान है, लेकिन आपके हिसाब से जो आसान लगता है वो लिख सकते हैं। अगला ये लिख लीजिए आप, इनमें कम मात्रा में उत्पाद होता है, ठीक है, उत्पादन होता है। उसके बाद इसमें श्रमिकों की आवश्यकता भी कम पड़ती है, इसमें प्रदूषण भी कम फैलता है। तो चार पॉइंट तो मैंने ऐसे ही आपको इजी याद करवा दिए, ठीक है। तो इनमें से तीन आपको याद रखना है जो आपको लगता है कि आसान है, और अगर आपका तीन नंबर का क्वेश्चन आ गया तो वो तीन पॉइंट आपको क्या करना है, लिख देना है। देखिए geography में आपको जो नंबर मिलता है ना, पेपर जब आपका चेक होता है तो आपको जो आपका to the point, to the point, ठीक है, P O I N T point, to the point answer के नंबर मिलते हैं। टू the point answer लिखिए, जैसे कि यहाँ पर बोला है स्वच्छंद उद्योग की किन्हीं तीन विशेषताओं को बताइए, तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ये छह पॉइंटों में आपको छह लाइनों में कह सकते हैं आपको आंसर पूरा मिल गया, वो भी एक्स्ट्रा आंसर मिल गया। तो अगर जो चेकर होगा ना वो अगर चेक करेगा, मान लीजिए मैं चेकर हूँ, ठीक है, और किसी बच्चे ने ऐसे छह पॉइंट लिखा है तीन नंबर में, तो मैं क्या करूंगा, एक दो तीन, सीधा लाइन पढ़ते ही सही है सही है सही है, चलो भाई तीन नंबर मिल गए, आगे चलते हैं, इस तरह से। तो कोशिश कीजिएगा कि टू the point answer लिख करके आइएगा। अगर आप नहीं लिख पाते हैं तब तो आप जैसे आपका मन करे वैसे लिखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों, अगला क्वेश्चन है हमारा छठा क्वेश्चन। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भू निम्नीकरण की प्रक्रिया के आधार पर निम्नीकृत भूमि को कितने वर्गों में रखा जा सकता है, प्रत्येक के बारे में आपको समझाना है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था भू निम्नीकरण क्या होता है। भू निम्नीकरण बेसिकली ये होता है कि जो भूमि की ओवरऑल क्वालिटी है, यानी जमीन की क्वालिटी है ना, उसमें कमी देखने को मिलती है। इस कारण से क्या होता है, जमीन की जो उत्पादक क्षमता है ना, उसमें भी कमी देखने को मिलती है, ठीक है। कई सारे फैक्टर्स है, तो ये चीज है। तो वही बोल रहा है कि जो भू निम्नीकरण होता है ना, ये जो प्रक्रिया होती है, इसको हम लोग कितने वर्गों में रख सकते हैं, एक तरह से कह सकते हैं कैसे कैसे होता है ये, ठीक है। तो दो तरीके हैं बच्चों, यहाँ पर ध्यान से आप समझने का प्रयास कीजिए। भूनिम्नीकरण प्रक्रिया को दो वर्गों में रख सकते हैं। एक तो हमारे द्वारा यानी मानव की जो क्रियाएं होती हैं, हम लोग जो काम करते हैं, इसके कारण भी भूनिम्नीकरण होता है, और दूसरा होता है प्राकृतिक कारणों के द्वारा। अब हमारे द्वारा कैसे भूनिम्नीकरण होता है, हम लोग जमीन का अधिक दोहन करते हैं, यानी कि ज्यादा से ज्यादा फसलें वसलें उगाने का प्रयास करते हैं, वनों को काटते जाते हैं, ठीक है, वन काटते हैं यानी पेड़ पौधे काट रहे हैं, इसके कारण क्या हो रहा है, उपजाऊ मृदा उड़ जाती है, वहां से हट जाती है, ठीक है, इस कारण से भूनिम्नीकरण हो जाता है। ज्यादा हम लोग चराई करा देते हैं, ठीक है, अविवेकपूर्ण खनन करते हैं यानी कि ज्यादा खोदते हैं जमीन को इस तरह से, ठीक है, निर्माण कार्य वगैरह भी शामिल है इसके अंतर्गत। अब देखिए प्राकृतिक रूप से भूनिम्नीकरण कैसे होता है, जिसके अंदर आप कह सकते हैं मृदा अपरदन, ठीक है, जल भराव, जब जल एक जगह ज्यादा इकट्ठा हो जाता है तो वहां पर हमें भूनिम्नीकरण देखने को मिलता है। साथ साथ आप कह सकते हैं भूस्खलन आदि शामिल है इसके अंदर, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन आप कर सकते हैं। इसी के अथवा में आपको एक और क्वेश्चन दे दिया कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो आप नीचे वाला क्वेश्चन भी कर सकते हैं बच्चों, कि आधुनिक समय में पर्यावरण प्रदूषण की बढ़ती समस्या वर्तमान ही नहीं बल्कि भविष्य की पीढ़ी के लिए भी एक समस्या बन रही है, ये आपको स्पष्ट करना है बच्चों। तो ध्यान से समझिए इस क्वेश्चन को बच्चों। इसमें यही बोल रहा है कि आधुनिक समय में यानी कि आज के टाइम में देखा जाए तो जो पर्यावरण का प्रदूषण हो रहा है ना भाई, इससे आज के टाइम के लिए तो खतरा है ही है, साथ साथ जो हमारी भविष्य की पीढ़ी आने वाली है, भविष्य में जो जनरेशन आने वाली है, उसके लिए भी खतरा है ये। तो ये आपको स्पष्ट करना है। तो देखिए इसको एकदम बेहतर एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाना चाहूंगा, ठीक है। अभी देखिए मैं अपने डेस्कटॉप पे देख रहा हूँ, अभी का जो टेम्परेचर है दिल्ली का ये बयालीस डिग्री सेल्सियस है, बयालीस डिग्री सेल्सियस है, ठीक है। कुछ दिनों पहले, लगभग तीन चार दिन पहले की बात है, मैंने देखा था तो दिल्ली का अभी गर्मियों का सीजन स्टार्ट हुआ है, याद रखिएगा। दिल्ली का जो तापमान गया वो उनचास डिग्री सेल्सियस गया, ठीक है, उनचास डिग्री सेल्सियस। और ये याद रखिए कि जो हमारा खाना बनता है ना घर में, ये सौ डिग्री सेल्सियस पे खाना बन जाता है, ठीक है। घर के अंदर चाय वाय का केतली चढ़ाइएगा, सौ डिग्री सेल्सियस रहेगा, खाना बनना शुरू, ठीक है, चाय बनना शुरू, ये है। तो आप सोचिए कि उनचास डिग्री सेल्सियस अभी हो गया, अभी से मान लीजिए अपन लोग दो हज़ार नब्बे तक जिंदा रहेंगे तो सौ साल ले लेता हूँ मैं, सौ साल, ठीक है। सौ साल के बाद क्या होगा भाई, टेम्परेचर तो सौ डिग्री रहेगा। तो हमारी जो जनरेशन है आज से सौ साल बाद जब हमारी जनरेशन आएगी तो भाई उनका तो चिकन तंदूरी बन जाएगा ना यार, ठीक है। अब देखिए अब हम लोग प्रदूषण फैला रहे हैं तो इससे फर्क क्या पड़ रहा है। देखिए सूरज है, मैं एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल के माध्यम से समझाना चाह रहा हूँ। ये सूरज है, ये हमारी धरती है, ठीक है। तो सूरज की जो किरणें हैं, सूरज धरती का अपना एक वायुमंडल है, आपको पता होगा, जो कि धरती को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है।
पहले क्या होता था, सूरज की किरणें आती थी धरती पे और चली जाती थी, ठीक है, यूं आई किरणें और यूं चली गई, क्योंकि जो हमारा वायुमंडल था वो काफी स्ट्रांग था। लेकिन जब से हमने प्रदूषण बढ़ा दिया है, जैसे सी ओ टू जैसी गैसें, ठीक है, आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो आपका होता है, क्लोरो फ्लोरोकार्बन जो होता है आपका, ये ऐसी गैसों का उत्सर्जन बढ़ा दिया, ये गाड़ी चला रही है, ये एसी चला रही है, पंखा पंखा से कोई नहीं, कुछ नहीं होता है, ठीक है। ये सारी चीजें जब बढ़ गई हैं तो क्या हो रहा है ना, आजकल सूरज से गर्मी आ तो रही है उसकी किरणों के माध्यम से, लेकिन ये सी ओ टू के बढ़ने से ना, हमारे कार्बन डाइऑक्साइड के बढ़ने से हमारे धरती के वायुमंडल में ही रह जा रही है गर्मी, बाहर जाने नहीं दे रहा है इसको, ठीक है, बाहर जाने नहीं दे रहा है। तो क्या हो रहा है, इससे धरती का जो ओवरऑल आप कह सकते हैं, ओवर ऑल कह सकते हैं, ओवरऑल जो टेम्परेचर है ना, ये बढ़ता जा रहा है। हर साल कह रहा है, देखा जा रहा है कि दो या तीन डिग्री सेल्सियस तक भी बढ़ जा रहा है, ठीक है, हर पांच साल या दो तीन साल में जो भी है, ठीक है। तो ये चीज है। अब इससे क्या हो रहा है कि इससे वैश्विक ताप वृद्धि के साथ साथ हमारे ग्लेशियर्स भी पिघल रहे हैं, हमारे जो ग्लेशियर्स है वो पिघल रहे हैं। इससे क्या हो रहा है कि बाढ़ का खतरा बढ़ रहा है, मानव जाति के ऊपर खतरा बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो यही चीज है कि जो ओवरऑल हम लोग पर्यावरण को प्रदूषित कर रहे हैं ना, इससे हमारे आज के टाइम को जो पीढ़ी है हम लोग को दिक्कत तो हो रहा है, लेकिन भविष्य में जो पीढ़ी आने वाला है ना, उनको भी समस्या होने वाला है इससे, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। यही चीजें यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको आप बना करके भी थोड़ा लिख सकते हैं, कोई उतनी दिक्कत वाली बात नहीं, आपको नंबर मिल जाना चाहिए, ठीक है। आंसर आप यहाँ पर पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, मैंने एक्सप्लेन कर दिया आपको, ठीक है। तो आप यहाँ पर आंसर वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। अब आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन डी के अंदर, जिसको hindi में आप खंड डी भी कहते हैं। इसके अंदर आपसे लॉन्ग आंसर टाइप जो क्वेश्चन होते हैं वो दीर्घ उत्तरीय आधारित प्रश्न ये पूछे, ठीक है। देखिए पांच नंबर का एक क्वेश्चन होगा, तीन क्वेश्चन आपको करने हैं, टोटल पंद्रह नंबर आपको मिलेंगे बच्चों, अगर आपने सारे क्वेश्चंस को सही से कर दिया तो, ठीक है। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है हमारा सातवां क्वेश्चन की पाइपलाइन परिवहन की विशेषताओं को आपको बताना है। पाइपलाइन परिवहन, पाइपलाइन परिवहन में क्या होता है, एक तो हम लोग जल परिवहन करते हैं, वायु परिवहन करते हैं, हमारा स्थल परिवहन होता है। उसी तरह से चीजों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए हम लोग पाइपलाइन परिवहन, मतलब इस तरह से पाइप हम लोग बिछा देते हैं। अब इसके अंदर से पानी हो गया हमारा, पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, गैस हो गया, ये एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं, ठीक है। तो ये होता है हमारा पाइपलाइन परिवहन। आपके घरों में भी जो पानी आता होगा वो पाइपलाइन परिवहन के माध्यम से ही आता होगा, ठीक है। अब देखिए इसके विशेषताओं की अगर हम बात करें तो किसी भी प्रकार की जलवायु जो होगी ना, धरातल पर आसानी से बिछाई जा सकती है। किसी भी प्रकार की जलवायु में जो पाइपलाइन परिवहन है उसको बिछाया जा सकता है। ठंडी हो, गर्मी हो, बरसात हो, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। समुद्र के नीचे से ले जाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। लंबे समय तक उपयोग करने पर बड़ी सस्ती पड़ती है।
लंबे समय तक आप इसका इस्तेमाल कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, इजीली आप सस्ते में काम हो जाएगा आपका। समय की बचत करता है ये, क्योंकि यहाँ से मान लीजिए हमने नल खोला और यहाँ पर पानी आ गया, यहाँ वाला आदमी इस्तेमाल कर, समय की बचत, कोई यहाँ से आदमी को उठाकर यहाँ ले जाने की जरूरत नहीं है, समय की बचत करता है। प्रदूषण नहीं करता है ये, जो पाइपलाइन परिवहन होता है ध्यान रखिएगा प्रदूषण नहीं करता है, तरल व गैसीय पदार्थों के परिवहन के लिए उपयोगी होता है। इसके अंदर आप ठोस पदार्थ नहीं भेज सकते एक जगह से दूसरे जगह, तरल पदार्थ जैसे पेट्रोल डीजल हो गया, इनको आसानी से भेजा जा सकता है, गैस वगैरह को भी भेजा जा सकता है। तो ये पाइपलाइन परिवहन के आप कह सकते हैं विशेषताएं हैं, ठीक है। और परिवहन क्या होता है, किसी भी आ, सामान को या वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान, अपने गंतव्य स्थान पर पहुंचाना, लाना या ले जाना परिवहन कहलाता है, ये ध्यान रखिए। इसी के अगले क्वेश्चन अगर हम बात करें, आठवां क्वेश्चन, तो इसमें बोला है भारतीय रेल नेटवर्क माल ढुलाई एवं यात्रियों की आवाजाही की सुविधा प्रदान करता है और साथ ही भारत के आर्थिक विकास में योगदान देता है। भारतीय रेल जो है उसके अब तक के सुधारों को देखते हुए उपयुक्त कथन को स्थापित जो है स्थापित करना है, ठीक है। तो समझिए बच्चों, भारतीय रेल द्वारा मीटर तथा नैरो गेज को ब्रॉड गेज में बदलने की व्यापक कार्यक्रम शुरू किया गया है, ठीक है, जिससे कि रेलवे को और भी ज्यादा विकास किया जा सके। वाष्प चलित इंजनों के स्थान पर डीजल और विद्युतीकृत इंजनों को लाया गया। पहले जब अंग्रेज अंग्रेज थे हमारे यहाँ पे तो ज्यादातर आप देखते होंगे कोयला वोयला डालते थे और क्या बोलते हैं भाप से चलने वाले इंजन थे, मतलब भाप से चलने वाली ट्रेनें चला करती थी। लेकिन आज के टाइम पे क्या है भाई, टेक्नोलॉजी बढ़ गई, दो हज़ार बाईस में हम लोग जी रहे हैं, ठीक है। तो आज के टाइम पे ज्यादातर भारत की जो रेलें हैं, ट्रेनें हैं, ठीक है, उनको कोशिश किया जा रहा है कि या तो आप डीजल पे आ जाइए या तो विद्युतीकृत यानी इलेक्ट्रीफाइड जो हमारी ट्रेन होती है वो चलाइए। और ज्यादातर देखिएगा, आप नोटिस कीजिएगा कि जो ज्यादातर जो हमारी ट्रेन चलती है ना वो विद्युतीकृत होती है, मतलब बिजली से चलने वाली ट्रेनें आ गई हैं आज के टाइम में। डीजल वाला भी चलता है लेकिन उतना नहीं, ठीक है। और कोशिश है कि ज्यादातर इलेक्ट्रीफाइड ही करे क्योंकि फ्यूचर इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है। उसके बाद अगला है हमारा कि रेलों की गति बढ़ने के साथ साथ उनकी ढुलाई क्षमता भी बढ़ गई है, मेट्रो रेल शुरू की गई है, ठीक है। रेल की जो पहले हमारी गति थी, अब जाहिर सी बात है भाप से चलने वाली जो ट्रेन है उसकी गति बहुत कम हुआ करती थी, लेकिन आज के टाइम पे इलेक्ट्रिसिटी से चल रही है, डीजल से चल रही है, तो तेज चलेगी। और ढुलाई की जो क्षमता है यानी कि उस पर माल लोड कितना, पहले सौ किलो किया करते थे, तो आज के टाइम पे डेढ़ सौ किलो, दो सौ किलो भी माल लोड करके ले जाया और ले आया जा सकता है। मेट्रो रेल की सेवा भी शुरू की गई है, ठीक है। उसके बाद अगला है कि रेल मार्गों का विस्तार देखने को मिला है, अन्य राज्यों में भी किया गया है। कोंकण रेलवे का निर्माण आप देखें, कोंकण रेलवे के बारे में आ गया ना, ये हुआ है, जो कि भारतीय रेल की बड़ी उपलब्धियां हैं, जिसके कारण पश्चिमी तट के साथ साथ मुंबई, मंगलोर, ठीक है, तिरुवनंतपुरम तथा या इन तक की यात्रा संभव हो गई है। इस तरह से आप लिख सकते हैं। उसके बाद अगला है बच्चों यहाँ पर कि रेलवे आरक्षण को कंप्यूटराइज किया गया तथा रेलवे स्टेशनों व रेलगाड़ियों में सुविधाओं को उन्नत किया गया। आप देखेंगे आज के टाइम पे I R C T C से आप बुक कर सकते हैं अपनी टिकटें, आपको लाइन में लगने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, सारा चीज कंप्यूटर के माध्यम से होता है, और या फिर आप फोन से भी बुक कर सकते हैं, ऑनलाइन हो गया मतलब कि। और उसके बाद देखेंगे तो रेलगाड़ियां जो है उनको भी डेवलप किया गया और अच्छा किया गया है, ठीक है, और सुविधाएं बढ़ाई गई हैं। ओवरऑल जो पहले जैसी सुविधा थी उससे और ज्यादा अच्छा किया गया है। तो I hope कि इतना आपको समझ में आ गया होगा इस क्वेश्चन का आंसर। इसी के अथवा में एक क्वेश्चन है कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता तो आप ये नीचे वाला क्वेश्चन भी कर सकते हैं कि भारत में रेल परिवहन आम जनता के लिए परिवहन की मुख्य विद्या लगातार क्यों बना हुआ है, स्पष्ट करना है आपको। यानी कि भारत के अंदर देखेंगे ना तो आम जनता के लिए ना रेल परिवहन एक इंपॉर्टेंट परिवहन का साधन है, तो ये क्यों है और इसके अंतर्गत आपको आंसर देना है। तो देखिए भारतीय रेल जाल जो है ना विश्व के सर्वाधिक लंबे रेल जालों में से एक है, यानी कि भारत का जो रेलवे नेटवर्क है ना ये दुनिया के सबसे बड़े नेटवर्कों में से एक है आप, ठीक है। यह माल यानी भारत का जो रेलवे होता है ना ये माल एवं यात्री परिवहन को सुगम बनाने में योगदान करता है, यानी कि माल ढुलाई भी कर सकते हैं और यात्री की ढुलाई तो चलती रहती है। कहा जाता है दिन में एक दिन में दो करोड़ लोग जो है ना हमारे ट्रेन से सफर करते हैं। उसके बाद अगला है कि यह देश की आर्थिक वृद्धि में योगदान देता है। भाई रेलवे का बहुत इंपॉर्टेंट जो महत्व है वो इकोनॉमी में है, भारत की इकोनॉमी में। उसके बाद अगला है कि यह विविध संस्कृति के लोगों को एक साथ लाने का अनूठा कार्य है, यानी कि अलग अलग संस्कृतियों को, आपको पता है इंडिया एक डाइवर्स कंट्री है, यहाँ पर बहुत सारे संस्कृति, हर दस कदम पे बोली भाषा ये सारी चीजें बदल जाती है, तो जितनी भी संस्कृतियां हैं उनको एक साथ लाने का कार्य करता है रेलवे, ठीक है। उसके बाद अगला है कि भारतीय रेल देश को उत्तर से दक्षिण तथा पश्चिम से पूरब को जोड़ता है, यानी कि ऊपर से नीचे आप कह लीजिए, ऊपर आपका कश्मीर से कन्याकुमारी और इधर आपका गुजरात से सिलचर असम तक सारी चीजों को जोड़ के रखता है, ठीक है। यह परिवहन का एक सस्ता साधन है। परिवहन के साधनों में बात करें तो रेलवे बहुत सस्ता है, इसीलिए मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास लोग ना, ठीक है, सभी रेलवे में ट्रैवल करना पसंद करते हैं। यहाँ तक कि मैं भी रेलवे में ही ट्रैवल करना प्रेफर करता हूँ, ठीक है। कहीं भी जाना होता है तो ट्रेन की टिकट बुक की, हाँ थोड़ा एडवांस बुक करना होता है या तत्काल बुक कर सकते हैं आप, ठीक है, बुक करो और निकलो भाई, बढ़िया है एकदम। और पहले ट्रेनें लेट हुआ करती थी, आज के टाइम पे बिल्कुल टाइम भी चलता है, टाइम से पहले भी पहुंचा देते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला है नौवां क्वेश्चन कि इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र में सतत पोषणीय विकास को बढ़ावा देने के लिए आवश्यक किन्हीं पांच उपायों का आपको वर्णन करना है। देखिए क्वेश्चन काफी बार रिपीट हुआ है आपके प्रीवियस ईयर के पेपरों में अगर देखा जाए तो, ठीक है, इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र वाला। और ये क्वेश्चन इस चैप्टर से अगर आएगा, बारहवें चैप्टर से आपका जो सेकंड बुक का बारहवां चैप्टर है, तो आपका आएगा पांच पांच नंबर, बड़े क्वेश्चन आएंगे, ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। तो इंदिरा गांधी नहर कमान क्षेत्र जो है ना उसमें सतत पोषणीय विकास, सतत पोषणीय विकास मैंने आपको बताया ऐसा विकास जिससे कि भविष्य की पीढ़ी का भी फायदा हो, वो भी अपना जो जरूरत है उसको पूरा कर सके। तो इसके लिए आ, पांच उपाय का आपको वर्णन करना है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं बच्चों हम लोग क्या क्या कर सकते हैं इसके लिए। जल प्रबंधन नीति का कठोरता से क्रियान्वयन करना है आपको, यानी कि जल प्रबंधन नीति, जल का जो मैनेजमेंट है, प्रबंधन कैसे करना है उसका क्रियान्वयन करना है कि भाई जल बर्बाद ना हो, हमारा पानी बर्बाद ना हो। सामान्यतः जल सघन फसलों को नहीं बोना है, जो ज्यादा पानी लेता है ना ऐसे फसलों को नहीं बोना है हमें, ठीक है। उसके बाद अगला है कमान क्षेत्र में विकास कार्यक्रम जैसे नालों को पक्का करना चाहिए, ठीक है, भूमि का विकास करना चाहिए, समतल और बाढ़ बंदी पद्धति प्रभावित रूप से ये ला, लागू होनी चाहिए ताकि बहते जल की जो क्षतिपूर्ति है ना उसको कम कर सके हम लोग, ठीक है, यानी कि जो पानी जो बह जाता है ना उसको कम किया जा सके, ठीक है। उसके बाद जलाकांत क्रांत वृक्षों की रक्षण मेखला का निर्माण करना चाहिए। इसी तरह से और चीजें बता रखी हैं यहाँ पर। निर्धन आर्थिक स्थिति वाले मुआव मुआवदियों को कृषि के पर्याप्त मात्रा में वित्तीय और संस्थागत सहायता उपलब्ध करानी चाहिए। तो इस तरह से आप चीजें लिख सकते हैं। तो ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन बच्चों इस सेक्शन का। अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन ई के अंदर, जिसके अंदर खंड ई बोल सकते हैं। इसके अंदर आपसे मानचित्र आधारित प्रश्न पूछा जाएगा, मैप बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है। दसवां क्वेश्चन है आपका मैप बेस्ड, इसमें कोई पांच क्वेश्चन करना होगा, या तो वर्ल्ड का मैप दे देगा या तो इंडिया का मैप देगा, ठीक है। को, जो question paper वन करवाया था, टू करवाया था और थ्री करवाया था आपका, उनको देख लीजिएगा। उनके अंदर मैंने तीन मैप आपका करवा दिया है ओवरऑल देखा जाए तो। और आज पूरी कोशिश है कि मैं आपके लिए एक मैप वाला वीडियो ला दूं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे जो प्रैक्टिस पेपर नंबर बारह था, sample paper नंबर बारह, ये समाप्त होता है बच्चों। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा बच्चों, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जितना ज़्यादा आप लाइक करते हैं उतना हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए, ठीक है। प्रैक्टिस पेपर नंबर जो बारह था वो समाप्त हो गया। ध्यान रखिएगा आज की जो वीडियोस डालूंगा नोटिफिकेशन नहीं आएगा आपके पास, क्योंकि यूट्यूब कम वीडियो का नोटिफिकेशन भेजता है। एक दिन में तीन वीडियो रहती है जिनका नोटिफिकेशन भेजता है, ठीक है। कभी कभी दो वीडियो का भी नोटिफिकेशन जाता है। तो जो भी वीडियोस डाली जाएंगी आप चैनल को रेगुलर चेक करते रहिए, ठीक है, और जो वीडियोस डाली जाएंगी उनको देखते रहिएगा। बारह हो गया है, अब जो पेपर आपका आएगा वो तेरहवां पेपर आएगा, चौदहवां पेपर आएगा आपका और पंद्रहवां पेपर आएगा, और उसके बाद लास्ट में एक रात को मैप आएगा, ठीक है। तो ये टोटल ओवरऑल अभी चार वीडियोस और आनी है इस वीडियो के बाद, तो इन वीडियोस को भी जरूर देख के जाइएगा, ठीक है। और अगर बात करें, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो subscribe to all C B S E education in Hindi. इसी तरह की वीडियोस को पाने के लिए। अभी तो पॉलिटिकल बाकी है, हिस्ट्री बाकी है, अभी बहुत कुछ बाकी है, इकोनॉमिक्स वगैरह सब बाकी है। सब्सक्राइब करने के बाद बगल में आपको इस बेल को आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऑल पे क्लिक कर देंगे हमारे चैनल पे जितने भी नए वीडियोस आएंगे उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करेगा। वीडियो लाइक कर दीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। ये क्या बना दिया मैंने, खुश रहिए, खुश रखिए सभी को, और मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। बाकी ऑल the best सभी को, अच्छे से पेपर करना, ठीक है। जय हिंद, वंदे मातरम।